नमस्कार भारत के पहली डिजिटल मुबाइल न्यूस चैनल में टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलेटिन की शुरुआत करेंगे हेडलाइन से आम आदमी पार्टी के 21 विदायकों की सदसेता पर आज होगा फैसला चुनावा आयोग ने जारी किया था सबी 21 विदायकों को नोटीस संसदी ये सचीव बनाए जाने को केंद्र ने दी थी चुनोती बियासपी प्रमुक मायावती के खिलाफ बयान देना महंगा पड़ा यूपी बीजेपी के बादग्ष दयाशंकर सिंग छे साल के लिए पार्टी से निश्कासित बयान के विरोध में सड़कों पर उत्रे बियासपी कारे करता गुजरात में गरमाया दलितों को पीटने का मामला साथ और दलितियों को ने खुदखुशी की कोशिश राहुल गांदी आजूना में प्यूडितों से करेंगे मुलाकात कई इलाकों में हालात तनाव पूर्ट दलि के पूरुकारुन मंत्री सोमनाद भारतियों के तीन समर्थकों के खिलाफ मामला दर्ज एक मुसलिम महिला ने लगाया बदसलू की कारोप आज मजस्ट्रेट के सामने दर जोगा पीडिता का बयान और अब नज़र डालेंगे आज की पांच बड़ी खबरों पार आम आद्मी पार्टी के 21 विदायकों की सदसेता को लेकर चुनावयोग आज एहम फैसला सुना सकता है संसदीय सच्यू बनाय जाने के बाद से इन विदायकों की सदसेता पर खत्रा मंडरा रहा है चुनावायोग ने आपके 29 विदायकों को नोटिस भेज का इस्तिती स्पष्ट करने को कहा था जिने दिल्ली सरकार ने संसदिय सचीव के पद पन्युक्त किया था चुनावायोग ने सविधानिक प्रावधान ना होने के बावजूद भी संसदिय सचीव बनाये जाने पर 21 विदायकों से जवाब मांगा था विदायकों को संसद्य सचीव बनाए जाने के फैसले का विरोध करते होई केंडर सरकार ने दिल्ली हाई कोर्ट में आपती जताई थी केंडर का कहना है कि दिल्ली में सिर्फ एक संसद्य सचीव हो सकता है जो मुख्यमंत्री के पास होगा 21 विदायकों को ये पद देने का कोई सेविदानिक प्रावधान नहीं है BSP प्रमुक मायावती को वेश्या से बदतर बताने वाले UP BJP पाध्यक्षिद दयाशंकर सिंग के खिलाफ BSP ने मोर्चा खोल दिया है BSP कारेकरता BJP नेता के खिलाफ सडक पर उतर कर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं लखनों के हजरत गंज में आज सुबह भारी संक्या में BSP कारेकरताओं ने BJP और दयाशंकर के खिलाफ नारे लगा का विरोध जताया BSP सांसद और मायावती के सलाकार सतीश चंद्र मिश्रन ने कहा कि वो इस मामले को अदालत में लेकर जाएंगे जबकि बसपा नेता मेवा लाल ने लखनों के हजरत गंज कोतवाली में इस बयान के लिए दयाशंकर के खिलाफ FIR दर्ज करा दी वही UPJP उपाध्यक्ष दयाशंकर सिंग के बयान को तूल पकरते ही पार्टी ने उन्हें 6 साल के लिए निसकाशित कर दिया है कुजरात के उना कस्बे में दलित समुदाई के यूकों की बेरहमी से पिटाई किये जाने की घटना के खिलाफ जारी विरोध पदरशनों के बीच साथ और यूकों ने कल खुद खुशी करने की कोशिश की जिससे राज्यों में स्तिती और बिगड़ गई साथी समुचे राजे में कई जगों पर हिंसा और आगजनी की खबरे मिली है कॉंग्रेस उपाद्यक्ष राहूल गंदी आज उना जाने वाले हैं जहां वे पिडितो और उनके परिजनों से मुलाकात करेंगे इस मामले को कॉंग्रेस और अन्य पक्षिदलों ने बुदुआर को संसत के दोनों सदनों में उठाया और हंगामा किया जिसके बाद ग्री मंतरी राजनाथ सिंग ने बयान दिया वही बुदुआर को परदशनों के दोरान राजकोर्ट, पोरबंदर, बोतर और गिर सोमनाथ जिलों में आत्महत्या की कोशिश की घटना इस सामने आई है दिल्ली के मालवे नगर से है, आम आत्मि पार्टी के विधायक और दिल्ली के पूर कानून मंतरी सोमनाथ भारती सहित, उनके तीन और कारेकरताओं के खिलाफ साके ठाने में कल मामला दर्ज किया गया है पीडित महिला की शिकायत पर पुलिस ने तीन आरोपियों पर महिला के साथ बदसलूकी और अबद्रता करने का मामला दर्ज किया है जबकि सोमनात भारती पर इन लोगों को महिला के साथ बदसलूकी करने के लिए उकसाने का आरोप है पुलिस मजिस्ट्रेट के सामने महिला का बयान दज करने के बाद इस मामले में सोमनात भारती समेट अन्य लोगों से पूछ ताच करने की बात कह रही है पूर किर्केटर और कमेंटेटर नव जोट सिंग सिद्धू की बीजेपी छोड़ने और आमादमी पार्टी में शामिल होने के अटकलों के बीच पंजाब कॉंग्रेस के दिगज नेता अमरिंदर सिंग ने उन्हें पार्टी में शामिल होने का नियोता दिया है उन्होंने कहा कि अगर सिद्धू कॉंग्रेस में आते हैं तो अच्छा होगा अमरिंदर सिंग ने कहा कि सिद्धू की फैमली के लोग पुराने कॉंग्रेस ही है कॉंग्रेस बड़ी पार्टी है उसमें जिसको आना है वो आ सकते हैं लेकिन आना या ना आना सिद्धू पर निर्वर करता है पार्टी में आने पर सिद्धू को डिप्टी सियम का पड़ देने या ना देने के मुद्धे पर उन्होंने कहा कि फिलहाल ये सवाल ही नहीं बनता सिद्धू से इस बारे में ना बात हुई है और ना ही मुलाकाद अब देखते हैं खबरे जल्दी जल्दी केंद्र सरकार ने उत्तरपदेश के गोरखफूर में नया खिल भारती आयर विज्ञान संस्तान बनाने को लेकर कल मंजूरी दी खास बात ही है कि ये फैसला गोरखफूर में 22 जुलाई को होने वाली पी-म की रैली से ठीक पहले किया गया प्रधान मंत्री स्वास्ते सुरक्षा युजना के तहत 111 करोड रुपे की लागत से गोरखफूर में एम्स बनाया जाएगा सरकार के उसे जारी बयान में कहा गया नए एम्स की सापना आबादी को सूपर स्पेशलिटी स्वास्ते देख बार प्रदान करने के उद्देश को पूरा करेगी जबकि डॉक्टर और स्वास्ते कर्मियों का बड़ा पूल तयार होगा जो राश्ट्री स्वास्ते मिशन के तहत तयार की जा रही प्राथमिक और दिद्टिक स्वीदाओं के लिए उपलब दो सकते हैं इसकी शम्ता 750 बिस्तरों की होगी और इसमें मरजेंसिया ट्रामा और आयुश खंड होगा रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने बुद्वार को बताया कि मुंबई एमदाबाद हाई स्पीड रेल कोरिडर अगले 6 साल में बन कर तयार हो जाएगा और इस ट्रेन का किराया हवाई जाज के किराय से भी कम होगा रेल मंत्री ने लोगसबा में प्रशनकाल के दोरान कहा कि ये मैतो कांशी परियोजना मुंकिन है और हाई स्पीड ट्रेन का प्रोजेक्ट कोस्ट इफेक्टिव होगा मुंबई और एमदाबाद के बीच हाई स्पीड बुलेट ट्रेन के 508 किलोमेटर की दूरी लगबग दो घंटे में पूरा करने की उम्मिद जताई गई है अभी दुरंतो एक्सप्रेस इस दूरी को पूरा करने में साथ घंटे लगाती है माना जा रहा है कि इसके अधिक्तम रफ्तार 350 किलोमेटर पर टी घंटा और अप्रेटिंग स्पीड 320 किलोमेटर पर टी घंटा होगी आतंकी बुर्हानवानी की मोत पर काला दिवस मनाने वाले पाकिस्तान के प्रधानमंती नवाज शरीफ ने एक बार फिर कश्मीर रागलापा है उन्होंने बुद्वार को कहा कि कश्मीर भारत का अंदरूनी मामला नहीं है और कश्मीरियों के अधिकारों का सम्मान करते होए वहाँ जन्मत संग्रे कराया जाना चाहिए शरीफ ने कहा कि भारत ताकत के दम पर कश्मीरियों की आवाज को नहीं दबा सकता और आखिर कार उन्हें सतंतरता मिलेगी संग्धुराश्टर ने कश्मीर को एक विवाद शेत्र घोशित कर रखा है और भारत को कश्मीरियों के अधिकारों का सम्बान करते हो जनमत संग्रे कराना चाहिए कश्मीर मुद्दे की और विश्व का ध्याना करशित करने के लिए पाकिस्तान काला दिवस मना रहा है और पूरे देश और पाक अधिक्रत कश्मीर में रैलिया और कारेक्रमों का उज़न किया जा रहा है इन दिनों क्रिकेट से दूर आराम फर्मा रहे टीम इंडिया के वंडे कप्तान महिंदर सिंग धोनी टेस्ट क्रिकेट में नहीं खेलने को मिस कर रहे हैं तीम इंडिया वेस्ट इंडिय के दोरे पर है और दिसंबर दोजा चोदा में टेस्ट करिकेट से सन्यास ले चुके महिंदर सिंग धोनी ने कहा कि वहां भारती स्पिनर कहबर पाएंगे साथी दोनी ने ये भी कहा कि वो भारत और वेस्ट इंडिय के बीच गुरुआर से शुरू होरे पहले टेस्ट पर अपनी नजर बनाई रखेंगे दोनी ने कहा कि उन्हें ये प्रभावशाली लगता है कि भारत के पास अब आठ से दस अच्छे तेस गेंद बाजों का पूल है उन्होंने कहा जितनी अधिक्पतिस परदा होगी उतना बेहतर होगा यह अच्छा है के अंतते हैं हमारे पास आठ से दस गेंद बाज है जो चैन के लिए जोर लगा रहे हैं अगर मैं एक साल पहले दक्षुन अफरीका के खिलाफ एक दिवसीय सिरीज की बात करू तो उस समय कुछ गेंद बाज चोटिल थे गाजियाबाद के महागुन पूरम सोसाइटी में पूरम बैडमिंटन क्लब के द्वारा एक अनोखे बैडमिंटन टूर्णामेंट का आयोजन किया गया है इस टूर्णामेंट का अनोखा पने किसके पति भागयों की उम्र सीमा टूनामेंट में हिस्सा लेने वाले खिलाडियों की नियूंतम उम्र सीमा 30 वर्ष रखी गई है पुरम बैडमिंटन किलब ने या ओजर ऐसे पूर खिलाडियों के लिए किया है जो जीवन की भागदोड में खेल कूद से दूर हो चुके है इस टूनामेंट में कुल 18 खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं जो अलग अलग खेल इस तर के मताबरिक इस टूनामेंट के अलग अलग ग्रूप में हिस्सा ले रहे हैं इस टूनामेंट का खास आकशन मेंस डबल्स की पतियों गिताए हैं आज से शुरू हो इस टूनामेंट का समापन से 30 जुलाई को होगा आज इस टूनामेंट के तीन एहम मैच खेले गए खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही देश दुनिया की पलपल की खबरों के लिए बने रही है मेट्रो टीवी के साथ नमस्कार